Chhatrapati Shahu Ji Maharaj विश्वविद्यालय में लाइब्रेरी ऑन डिवाइस यानी E-Library एप्लीकेशन लॉन्च किया गया। इस ऐप को लॉन्च करते हुए कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक ने कहा कि ज्ञान प्राप्त करने का अधिकार हम सभी को है। अब इसके लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर समय और दूरी की बाधाओं को दूर कर इसे सभी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी हम सबको लेनी होगी। उन्होंने कहा, कोरोना काल की विपरीत परिस्थितियों में हमारे शिक्षकों और छात्रों ने पूरी मेहनत के साथ यह मुकाम हासिल किया है। मोबाइल ऐप और वेबसाइट पर छात्र अपने विषय से संबंधित किताबें, जर्नल, थीसिस आदि को एक्सेस कर सकते हैं। ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन माध्यम से लगभग सभी पाठ्य सामग्री को प्राप्त किया जा सकता है। इसके लिए संस्थान के शिक्षकों ने कड़ी मेहनत कर तमाम ई कंटेंट निर्मित किए हैं। इसके अलावा सब्सक्रिप्शन के माध्यम से अन्य विश्वविद्यालयों और संस्थानों में उपलब्ध किताबों का भी लाभ उठाया जा सकता है।
आज हमने वैसा एक ऐप लॉन्च किया है जो सब नॉलेज को एग्रीगेट करे। बच्चे को दस जगह ढूंढने की जगह वो एक ऐप डाउनलोड करे। और अभी कोरोना के काल में बहुत सारे बच्चे गांव चले गए थे, बहुत सारे बच्चे चले गए थे, उसको हमारी जनरल एक्सेस करनी है, उसके पास लॉगिन नहीं है, पासवर्ड नहीं है। हमने एक ऐसा ऐप बनाया है जहाँ पे हमारा जो भी रिसोर्स है वो उस बच्चे तक, जो मेरा बच्चा है वो घर पे है या कहीं भी है, ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन उनको देख सकता है। ऐसा एक ऐप लाइब्रेरी ऑन डिवाइस हमने डाला है।
प्रोफेसर पाठक ने बताया कि E-Library में स्टूडेंट कॉर्नर भी रखा गया है, जिसके लिए छात्रों से भी कंटेंट आमंत्रित किए गए हैं, क्योंकि अब ज्ञान को किसी खास परिधि में नहीं रखा जा सकता। समारोह में ई कंटेंट लिखने वाले शिक्षकों को कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक ने सम्मानित भी किया। समारोह में ई कंटेंट लिखने वाले प्रति कुलपति professor Sudhir Kumar Awasthi, doctor Vrishti Mitra, doctor Nisha Sharma, doctor Rashi Agarwal और doctor Ravindranath, doctor Shilpi Kukreja, engineer Somesh Kumar Malhotra, engineer Arpit Srivastava, doctor Archana Saxena, doctor Nidhi Nagar और डॉक्टर दीपाली को सम्मानित किया गया। Bureau report, CSJMU news.